दोस्तों, यदि आपको या आपके फैमिली मेंबर में से किसी को भी ऐसी खांसी आ रही है जो रुकने का नाम ही नहीं ले रही है और कई सारे दिनों से खांसी बनी हुई है, खांसी के साथ साथ बलगम भी है, जुकाम भी है, आपके गले में खराश भी है, यानी कई सारे लक्षण आपको एक साथ हो गए हैं और आप मार्केट से सिरप पी पी के थक चुके हैं, तो आपको मैं एक ऐसे सिरप के बारे में जानकारी दूंगा जो एक ही सिरप में आपको काफ़ी आराम मिल जाएगा। क्योंकि इस सिरप को मैं काफ़ी दिनों से इस्तेमाल कर रहा हूँ और कई सारे पेशेंट को ये सिरप देता हूँ, उन्हें एक ही सिरप में आराम मिल जाता है। आपको चाहे जो भी खांसी आ रही हो, सभी पे ये बहुत बढ़िया से रिस्पॉन्सिबल है। हर एक खांसी को जो है ये ठीक कर देती है। तो इस सिरप का पूरा जानकारी पाने के लिए आप बने रहिए इस वीडियो के साथ। नमस्कार साथियों, मैं हूं Vijay Prakash Gupta और आप इस समय देख रहे हैं मेरे YouTube channel VIJAY PHARMACY को। साथियों, अगर आपको स्वास्थ्य से संबंधित जानकारी चाहिए तो इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए और साथ में बने बेल बटन को दबाकर ऑल नोटिफिकेशन को भी ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जैसे ही कोई वीडियो अपलोड करूं उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए और आप उसको सबसे पहले देख पाएँ।
VIJAY PHARMACY, all types medicine.
साथियों, आज की इस वीडियो में मैं मैकलियाड्स फार्मास्यूटिकल की तरफ से बनाया गया इस Mackbery Syrup की बात कर रहा हूं, क्योंकि इस सिरप में जो कंटेंट्स मिलाए गए हैं वो बेहद कमाल के हैं। तो चलिए मैं इसके हर एक कंटेंट्स का आपको जानकारी दे दे रहा हूं। तो इस सिरप की पैकिंग हमें कुछ इस तरह से देखने को मिलती है, ये देख लीजिए। Mackbery cough and cold formula, cough relief, nasal decongestant, anti allergic. और सबसे बड़ी बात यह है कि ये शुगर फ्री है। अगर आपके घर में कोई पेशेंट शुगर का है तो वो भी इसको बड़ी आसानी से ले सकता है। इसका एम आर पी जो है वो नाइन्टी नाइन रुपये है और ये सौ एम एल के पैक में आता है। इसको मैकलियाड्स फार्मास्यूटिकल की तरफ से बनाया गया है और इसका जो कंटेंट्स है वो बेहद कमाल का है। इसमें पहला जो कंटेंट्स है वो डेक्स्ट्रोमेथॉर्फान हाइड्रोब्रोमाइड, जो कि कफ सप्रेसेंट होता है, यानी खांसी मंदक होता है और यह ऐंठन युक्त खांसी को कम करता है। और इसमें जो दूसरा फार्मूला आता है वो है एम्ब्रोक्साल हाइड्रोक्लोराइड। यह फार्मूला म्यूकोलाइटिक होता है, यानी फेफड़ों में जो बलगम जमा होता है उसको यह बाहर निकालने में काफ़ी काम करता है। और इसमें जो तीसरा फार्मूला मिलाया गया है वो है क्लोरफेनाइरामीन मिलिएट। यह फार्मूला डिकंगेस्टेंट होता है, यानी एंटीहिस्टामिनिक में यह काम करता है और एलर्जी युक्त खांसी को ठीक करता है। और इसमें जो चौथा फार्मूला मिलाया गया है वो फेनाइल एफ्रेन हाइड्रोक्लोराइड। यह फार्मूला नेजल डिकंस्टेंट होता है, यानी बंद नाक को खोलने के साथ साथ खांसी को भी ठीक करता है। और इसमें जो पांचवा फार्मूला मिलाया गया है वो है मेंथाल, जो कि हमारे गले में अगर खराश है तो उसको जो है ये सूदिंग करता है, उसको कूलिंग करता है और जो है खांसी में काफ़ी आराम मिलता है।
और इसमें जो कंटेंट्स का मात्रा है वो भी बेहद कमाल का है। डेक्स्ट्रोमेथोर्फान हाइड्रोब्रोमाइड दस एम जी मिलाया गया है, एम्ब्रोक्सॉल हाइड्रोक्लोराइड पंद्रह एम जी मिलाया गया है और क्लोरफेनिरामीन मेलिएट दो एम जी मिलाया गया है, फिनाइल एफ्रिन हाइड्रोक्लोराइड पाँच एम जी मिलाया गया है और मेंथॉल जो है एक दशमलव पाँच एम जी इसमें मिलाया गया है। इसलिए ये सिरप जो है हर प्रकार की खांसी को ठीक करने में काफ़ी रिस्पॉन्सिबल है। मैं कई सारे पेशेंट को ये सिरप रेगुलर इस्तेमाल करता हूँ और उन्हें एक ही सिरप में आराम मिल जाता है। तो इस सिरप का नाम आप याद रख लीजिए, आपको कोई भी खांसी हो एक ही सिरप में आराम मिल जाएगा। इस सिरप को जो पीने का तरीका है, अगर आपको खांसी ज़्यादा आ रहा है तो आप इसको तीन टाइम पीजिए, सुबह दोपहर शाम दस दस एम एल करके जो है आप इसको तीन टाइम में पीजिए। दस एम एल सुबह पीजिए, दस एम एल दोपहर में पीजिए और दस एम एल आप शाम में पीजिए। और सिरप पीने के लगभग आधा घंटा तक आप पानी बिल्कुल मत पीजिए, तो ये आपको काफ़ी रिस्पांस देगा। इस सिरप को जो पीने का तरीका है वो इस पर भी मेंशन कर दिया गया है। जैसा कि देख लीजिए, बच्चों के लिए छः से बारह साल का अगर बच्चा है तो उसको एक चम्मच, और अगर दो साल से छः साल का बच्चा है तो उसको आधा चम्मच तीन से चार टाइम एक दिन में देना है। तो इसको आप पढ़कर भी पी सकते हैं। तो दोस्तों, आज की इस वीडियो में मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए, और आपको ये सिरप कैसा लगा हमें वो भी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। आज की वीडियो में बस इतना ही, बहुत जल्द लेकर आऊँगा एक ऐसी ही जानकारी वाला वीडियो। तब तक आप इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। आज की वीडियो में बस इतना ही, बहुत जल्द मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार साथियों, आपका दिन शुभ हो।